ये आलू देखिए चिप्स की कितनी कुरकुर है, बिल्कुल पैकेट की तरह खाने में भी इसका स्वाद है। मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी जिससे बहुत अच्छी बनेगी ये। ना उबालना है और ना इसे सुखाना है और हमारी चिप्स बनके तैयार हो जाएगी। हमने आलू को लिया है, छील लिया है। हम सारे आलू ऐसे ही छील लेंगे। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और हमने इस पानी लिया है और इस पर मैं दो चम्मच अमचूर पाउडर डालूँगी और इसे घोल दूँगी। इसके बाद हम आलू को लेंगे और ये कद्दूकस है जो आलू की चिप्स काटते हैं इससे, तो इसमें मैं अब चिप्स काटूँगी। देखिए एकदम पतली पतली निकल के आ चुकी हैं, ये एक बराबर ही कटेंगी इस पर। और जो हमारे पीछे का हिस्सा है उसे हम हटा देंगे। फिर दूसरा आलू लेंगे, उसे भी ऐसे ही चिप्स कट कर लेंगे इसकी। और देखिए कट कर लिया, जो हमने पानी लिया था अब इस पर हम डाल देंगे। मैंने अमचूर पाउडर का पानी इसीलिए लिया है ताकि ये जो इस पे स्टार्च निकलता है ना पानी आलू का सफ़ेद सफ़ेद, तो वो निकल जाएगा। अमचूर पाउडर की जगह चाहे नींबू का रस या दही या सा लस्सी ले सकते हैं। और हमारे आलू की चिप्स बिल्कुल अच्छी बनेगी, एकदम कड़क। और इसे उबालना भी नहीं है, नहीं पकाना है और ना काली पड़ेंगी। तो चलिए अब हम सारे आलू की चिप्स कट कर लेते हैं। मैंने सारे आलू कट कर लिए हैं और सारे आलू को मैं ये पानी में डालती जाऊंगी और इसे मैं थोड़ी देर के लिए इसमें डाल के रख दूंगी ताकि जितना भी स्टार्च है आलू का तो निकल जाए। आलू का पानी पूरा निकल जाएगा तो हमारे आलू काले नहीं पड़ेंगे। तो देखिए अब मैं इसे अच्छे से के पानी में धो लूँगी। मैंने कई बार आलू को धोया है अच्छे पानी में। ये देखिए अब मैंने सारा पानी निकाल दिया। अब मैंने गर्म पानी लूँगी और इस पर नमक मैंने पहले ही मिला लिया था। और एक मिनट के लिए इसे मिक्स करेंगे थोड़ी देर ताकि नमक आलूओं में मिल जाए। और फिर इसका पानी निकाल देंगे हम। ऐसा करने से हमारे आलू चिप्सों में नमक आ जाएगा और अलग से मिलाना भी नहीं पड़ेगा हमें।
तो मैंने सारे आलूओं के पानी निकाल दिया है और मैं एक कपड़ा लूँगी और उस पर इसको फैला दूँगी। और एक एक करके फैला देना है, एक दूसरे के ऊपर चिपके नहीं, ताकि पानी जल्दी अलग हो जाए, इससे सूख जाए। और मैंने ये सारे फैला दिए हैं। अब मैं एक कपड़ा लूँगी और इससे धीरे धीरे इसके ऊपर रख दूँगी ताकि ये पानी इस पर सूख जाए। आप चाहे तो पंखा भी चला सकते हैं, इससे भी इसका पानी सूख जाएगा। और हमारा ये सारा पानी सूख चुका है तो हमने इसे निकाल लिया कटोरी में। अब हम कढ़ाई रखेंगे और गैस पे तेल गरम होने पर इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे तलने के लिए। आप इकट्ठा ना डालें, नहीं तो अच्छी है तलेंगी नहीं, जल भी जाएंगी। इसे थोड़ा-थोड़ा करके ही तलें। अब देखिए गैस को आपको ना ज़्यादा लो रखना है ना ज़्यादा हाई रखना है, मीडियम में रखना है। और हमारी चिप्स तलने लगी है, पक चुकी है, तो इसे अब हम निकाल लेंगे। चिप्स बन के तैयार हो चुकी है, देखिए कितनी कुरकुरी है और खाने में भी बहुत टेस्टी है, बिल्कुल दुकान के पैकेट के जैसा ही इसका स्वाद है। और हम फिर डालेंगे दोबारा और फिर थोड़ा-थोड़ा करके ऐसे ही और निकालेंगे। जितना देखने में अच्छी लग रही है इतना खाने में भी अच्छी लग रही है। इसे आप बीच-बीच पर चलाते जाए चम्मच की सहायता से ताकि ये जले नहीं। और ये भी हम पक चुकी है तो इसे अब निकाल लेंगे। ऐसे ही करके जितनी चिप्स है सारी हम ऐसे ही पका लेंगे। क्रिस्पी और करकरी और कुरकुरी बन के तैयार हो चुकी है। अब पक चुकी है तो इसे भी हम निकाल लेंगे। और मैंने इसे अखबार में रखा है पहले निकाल के, ताकि हमारा जो तेल है जो अखबार में आ जाए और हमारे चिप्सों में लगे नहीं। तो अब इसे मैं थाली में डाल दूँगी। ये देखिए हमारी चिप्स बिल्कुल कड़क बन के तैयार हो चुकी है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन अब तक पहुंच जाए।